जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। 2024 के इस नए साल पे आप सभी को दिल की गहराइयों से हार्दिक शुभकामना और आने वाला साल, आने वाला दिन आपके लिए बहुत मंगलमय हो, बहुत अच्छा रहे आप और आपके परिवार के लिए, ऐसी अभिलाषा करते हैं हम। और चलिए फिर क्लास को अब हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग अकाउंटिंग इक्वेशन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। देखो, अकाउंटिंग इक्वेशन एक ऐसा चैप्टर है जिसकी वजह से आप अपनी बैलेंस शीट को क्या कर सकते हो, बराबर कर सकते हो। अब आप कहोगे कि सर अकाउंटिंग इक्वेशन और बैलेंस शीट का क्या रिलेशन है? तो अगर आपको मैं बताऊं, अकाउंटिंग इक्वेशन के जो एलिमेंट होते हैं वो आपके तीन ही एलिमेंट हैं। पहला एलिमेंट क्या है आपका कि एसेट्स, Liability और कैपिटल, जैसा कि आपको ये तीनों देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जब हम अकाउंटिंग इक्वेशन के फॉर्मूले की बात करते हैं तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है कि assets is equal to liability plus, assets is equal to liability plus capital. अब सवाल ये उठता है कि सर ये एसेट्स क्या होती हैं, Liability क्या होती है और फिर ये कैपिटल क्या होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्रॉपर सिनेरियो को समझेंगे कि एसेट्स क्या है, Liability क्या है और कैपिटल क्या है। जब हम इनको समझ लेंगे तो फिर उसके बाद हम इसी इक्वेशन को लेकर चलेंगे। अच्छा, मैंने अभी आपसे क्या कहा कि आपकी जो बैलेंस शीट होती है वो इसी के बेस पर बनाई जाती है। अब आप कहोगे सर कैसे? अगर आप अपनी बैलेंस शीट का फॉर्मेट देखो तो इस तरीके का आपका फॉर्मेट रहता है, ठीक है। इस तरीके का आपका क्या रहता है, फॉर्मेट रहता है। इधर आपकी Liability रहती है और इधर आपकी क्या रहती है, एसेट्स रहती है। और Liability में दो चीज़ें आपको देखने को मिलती है, एक आपकी कैपिटल रहती है और फिर आपकी फिर क्या रहती है, Liability रहती है। अब कुछ कुछ समझ में आ रहा है कि मैंने जो कहा वो क्यों बराबर बराबर होगा। चलिए अब ये बाद में समझेंगे, उससे पहले समझते हैं कि ये कैपिटल क्या होता है, Liability क्या होती है या फिर आपकी एसेट्स क्या होती है। देखो, जब हम Liability की बात करते हैं तो Liability को हम दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। पहले समझो ध्यान से और फिर उसके बाद इसके मीनिंग, इसके कॉन्सेप्ट को हम क्या करते हैं, समझते हैं। Liability को हम दो भागों में क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। एक होती है आपकी इंटरनल Liability और एक होती है आपकी क्या बेटा, एक्सटर्नल Liability। इस इंटरनल Liability को हम ओनर Liability भी कहते हैं। इस इंटरनल Liability को हम क्या कहते हैं, ओनर Liability कहते हैं। और एक्सटर्नल Liability को हम आपका आउटसाइडर Liability भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, आउटसाइडर Liability कहते हैं। तो जब भी भी Liability की बात की जाएगी, अब सवाल ये उठता है कि सर हम Liability किसकी कम कर रहे हैं, एक बिजनेस की कर रहे हैं या बिजनेसमैन की कर रहे हैं? तो आपका कॉन्सेप्ट 100% क्लियर होना चाहिए कि आप जो Liability डील कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसकी कर रहे हैं बेटा, बिजनेस की कर रहे हैं, बिजनेसमैन की नहीं कर रहे हैं। आपको याद हो मैंने आपको बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल पढ़ाया था। तो बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल में मैंने आपको बताया था कि business and businessman both are are separate. तो यहाँ पे जो भी कुछ बातें की जाएंगी वो सिर्फ और सिर्फ किसकी बातें की जाएंगी, बिजनेस की की जाएगी, ना कि बिजनेसमैन की की जाएगी। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो मैंने आपसे क्या कहा कि जो आपकी Liability है, अब इसी Liability को हम लोग कहते हैं फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन कहते हैं। ध्यान से सुनिए सभी लोग, इस Liability को हम लोग क्या कहते हैं, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है सर? देखिए फाइनेंशियल का मतलब क्या होता है, पैसे से संबंधित होता है। फाइनेंस का मतलब क्या है, पैसा। ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है, जिम्मेदारी। यानी एक ऐसी जिम्मेदारी जिसको पूरा करने के लिए आपको पैसा देना पड़ेगा। एक ऐसी जिम्मेदारी जिसको पूरा करने के लिए आपको क्या देना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा, वही आपका क्या कहलाता है, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन कहलाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब हम सबसे पहले इंटरनल Liability यानी ओनर Liability को समझते हैं। ध्यान से देखो, ये आपका ओनर है, ये आपका क्या है, ओनर है, और ये आपका क्या है, बिजनेस है। ठीक है, ये आपका क्या है, बिजनेस है। अब ओनर जो भी कुछ इन्वेस्ट करेगा, ओनर जो भी कुछ क्या करेगा, इन्वेस्ट करेगा, क्या बिजनेस बाद में उस ओनर को उसको रिफंड करेगा कि नहीं करेगा? भाई सपोज करिए कि अगर मैंने आपको कुछ दिया तो क्या आपसे बदले में उसे कुछ वापस लूंगा कि नहीं लूंगा? 100% लूंगा, क्योंकि गिव एंड टेक का ही तो रिलेशन आपका ट्रांजैक्शन कहलाता है। भाई आपको मैंने जब ट्रांजैक्शन पढ़ाया था तो मैंने आपको क्या कहा था कि भैया जहाँ पे सेलर और परचेजर का रिलेशन होता है वही ट्रांजैक्शन कहलाता है। मतलब जहाँ पे गिवन एंड टेक का रिलेशन आ जाता है वही आपका क्या कहलाएगा, ट्रांजैक्शन कहलाएगा। तो एक ओनर अपने बिजनेस में कुछ भी इन्वेस्ट करे, जो भी कुछ इन्वेस्ट करे, उसी इन्वेस्टमेंट को हम उसकी क्या कहते हैं, कैपिटल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, कैपिटल कहते हैं। किसी ने अगर पूछा कि भाई कैपिटल क्या होता है, तो आप सीधा एक लाइन में कहिएगा, सीधा एक लाइन में लिखिएगा अमाउंट, लिखिए मेरे साथ, amount invested by.
owner in his business, in his business, in his business. क्या लिखा है? Amount invested by owner in his business. अब सवाल ये उठता है कि सर अमाउंट, कौन सा अमाउंट इन्वेस्ट किया जाएगा? तो एक ओनर तीन तरीके से अपने बिजनेस में अमाउंट इन्वेस्ट करता है। पहला, वो कैश में पैसे को क्या कर सकता है, इन्वेस्ट कर सकता है। फिर वो कोई घर से अपने एसेट्स ला सकता है, या फिर घर से वो अपनी कोई क्या ले, ले आ सकता है, काइंड को ला सकता है। काइंड मतलब कोई भी सामान ले आ सकता है, ठीक है। तो एक ओनर तीन तरीके से अपने बिजनेस में पैसे को क्या करेगा, इन्वेस्ट करेगा, अमाउंट को इन्वेस्ट करेगा, कैश, एसेट्स और काइंड। क्लियर हो गया? तो इन तीनों को जब हम जोड़ेंगे, इन तीनों को जब हम क्या करेंगे बेटा, जोड़ेंगे, तब जाके जो भी बैलेंस आए वो आपका क्या कहलाएगा, कैपिटल कहलाएगा। वो आपका क्या कहलाएगा, कैपिटल कहलाएगा। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कैपिटल क्या होता है समझ में आ गया? चलिए अब हम बात करते हैं आपकी आउटसाइडर Liability की, या जिसे हम एक्सटर्नल Liability कहते हैं। अब एक बिजनेस को चलाने के लिए सबसे ज़्यादा किसकी आवश्यकता है? एक बिजनेस को चलाने के लिए सबसे ज़्यादा किस चीज़ की आवश्यकता पड़ती है? जानते हो क्या पड़ती है? और वो क्या है आपका पैसा। पैसा यानी क्या आपका मनी। अब जो मनी की अगर हम सोर्स की बात करते हैं तो मनी के तो दो ही सोर्स हैं, या तो ओनर लेकर आएगा या तो हम किसी बाहर वाले से लेकर आएंगे। या तो ओनर से ले लेंगे या तो किसी हम किससे ले लेंगे, बाहर वाले से ले लेंगे। ठीक है, कॉन्सेप्ट सही है कि नहीं है भाई? ओनर कब तक पैसा लेकर आएगा, ये भी तो सवाल उठता है। ओनर कब तक अपने घर से पैसा ले आए? पैसे की ज़रूरत है तो वो बाहर से भी तो पैसा आ सकता है। तो जो पैसा बाहर से आता है, जो पैसा किससे आता है बेटा, बाहर से आता है, उसी पैसे को हम क्या कहते हैं, एक्सटर्नल Liability कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सटर्नल Liability कहते हैं। अब ये जो एक्सटर्नल Liability होती है ये दो भागों में बढ़ती है। एक होती है आपकी लॉन्ग टर्म Liability और एक होती है आपकी क्या, शॉर्ट टर्म Liability. एक होती है आपकी लॉन्ग टर्म Liability और एक होती है आपकी क्या, शॉर्ट टर्म Liability. अब आप कहोगे सर लॉन्ग टर्म Liability क्या होती है? देखो लॉन्ग टर्म Liability का बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि जो भी ऑब्लिगेशन आप 365 डेज या 12 मंथ 12 मंथ के बाद पे कर रहे हो आप, ठीक है, आफ्टर 365 डेज या 12 मंथ के बाद अगर आप पेमेंट करना पड़े आपको, तो उसको हम कहेंगे लॉन्ग टर्म Liability। उसको क्या कहेंगे हम? लॉन्ग टर्म Liability, यानी 365 दिन या 12 महीने के बाद जिसका हमको भुगतान करना पड़े। सर एग्जाम्पल बता दो, एग्जाम्पल बता दो तो कुछ कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए। बेटा जैसे बैंक लोन, आपने बैंक से क्या ले लिया? लोन ले लिया। तो अगर आपने बैंक से लोन लिया है तो सीधी सी बात है, आपको अच्छे से पता है कि बैंक आपको एक महीना, दो महीना, तीन महीने के लिए लोन नहीं देता है। वो आपके लिए 2 साल, 3 साल, 4 साल, 10 साल के लिए लोन देता है। तो आपको जो पेमेंट करना है वो 365 दिन से ज़्यादा पेमेंट करना है, 12 महीने से ज़्यादा पेमेंट करना है, ठीक है। फ्रिक्वेंटली आपको पेमेंट करना है। ऐसा नहीं, आप देखो, आप अपने दिमाग में ये मत सोचना कि 365 दिन के बाद पेमेंट करेंगे ना, 365 दिन के आगे तक पेमेंट करेंगे या 12 महीने के आगे तक पेमेंट करेंगे। मतलब आपको कंटिन्यू क्या करते रहना है, पेमेंट करते रहना है। हर महीने आपको इंस्टॉलमेंट के रूप में क्या करते रहना है, पेमेंट करते रहना है। और उसका जो ड्यूरेशन रहेगा वो आफ्टर the three, after the 365 days और आफ्टर द 12 मंथ रहेगा। क्लियर हो गया? और जो उसके नीचे आ जाए, यानी जो साल के अंदर अंदर ख़त्म हो जाए, उसको हम कहेंगे आपका क्या, शॉर्ट टर्म कहेंगे। यानी बिफोर, बिफोर 365 डेज और 12 मंथ, यानी 12 महीने और 365 दिन से पहले पहले ख़त्म हो जाए वो। 11 महीना 28 दिन, 11 महीना 28 दिन, बताओ लॉन्ग टर्म होगा या शॉर्ट टर्म होगा? लॉन्ग टर्म या short term? Obviously short term. 364 दिन, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म? Short term. एक दिन का भी अगर गैप रहेगा तो उसे हम क्या कहेंगे, आपका शॉर्ट टर्म कहेंगे। और एक दिन से अगर ज़्यादा रहेगा तो उसे क्या कहेंगे हम, लॉन्ग टर्म कहेंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कोई दिक्कत तो नहीं? अब ध्यान से समझो, अगर आप बैलेंस शीट को देखो तो बैलेंस शीट में जो आपका लेफ्ट साइड होता है, लेफ्ट साइड यानी कौन सा, Liability साइड, उस Liability साइड में एक्सटर्नल Liability और आपकी क्या इंटरनल Liability, दोनों को मेंशन किया जाता है। क्यों? क्योंकि जब हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तभी हमारी क्या आ जाती है बेटा, टोटल Liability आ जाती है। अभी हमारी क्या आ जाती है, टोटल Liability आती है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है? पक्का? अब थोड़ा सा और देखते हैं। अब एक छोटा सा सवाल आता है कि सर एक बात बताइए, कि आपने ये कहा कि जो हमारा ओनर होता है वो बिजनेस में पैसे को इन्वेस्ट करता है, सही है, पैसे को बिजनेस में क्या करता है, इन्वेस्ट करता है। तो बदले में कुछ ना कुछ तो उसके मन में कंसिडरेशन चल रहा होगा कि नहीं चल रहा होगा? बदले में उसके मन में कुछ ना कुछ तो वापस आने की भावना होगी कि नहीं होगी? सर क्या-क्या उसको वापस मिलेगा, या हम उसका फाइनल बैलेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखो फाइनल बैलेंस का मतलब यहाँ पे क्लोजिंग कैपिटल से है। फाइनल बैलेंस का मतलब यहाँ पे किससे है? क्लोजिंग कैपिटल से है। अगर आपको याद हो क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों ने पार्टनर कैपिटल Account नाम का एक टॉपिक पढ़ा होगा, और पार्टनर कैपिटल Account में आपने क्या किया था कि जो भी कुछ पार्टनर को मिलना होता था उसे आप क्रेडिट साइड लिख देते थे, और जो भी पार्टनर से लेना होता था उसे आप किस साइड लिख देते थे? डेबिट साइड लिख देते थे। और आखिरी में क्रेडिट को जोड़कर डेबिट को जोड़कर क्रेडिट माइनस डेबिट करते थे तो क्लोजिंग बैलेंस आ जाता था। यानी वही आपका फाइनल बैलेंस होता था। वही आपका क्या होता था? फाइनल। अब आप कहोगे कि सर हम तो उसको बैलेंस सीडी को आगे बढ़ाते थे बैलेंस बीडी में। हाँ करते थे, मना कौन कर रहा है, लेकिन याद करो अगर आपने डिसोल्यूशन पढ़ा हो चैप्टर, तो डिसोल्यूशन में तो आप पेमेंट करते थे ना, डिसोल्यूशन में तो हमें पेमेंट करना होता था। अगर बिजनेस को कंटिन्यू किया जा रहा है तो वो क्लोजिंग कैपिटल अगले साल का ओपनिंग बन जाएगा, अगले साल का क्या बन जाएगा? ओपनिंग बन जाएगा। लेकिन अगर बिजनेस को कंटिन्यू नहीं करना है तो वही क्लोजिंग कैपिटल आपका फाइनल कैपिटल या फाइनल बैलेंस के रूप में आपके सामने आएगा। क्लियर हो रहा है? अब एक बार फिर से देख लेते हैं, यहाँ पे स्टार दे के लिखिए how to calculate, how to calculate closing capital, closing capital of business, how to calculate closing capital of a business. देखो सबसे पहले हम क्या करते थे कि भाई हमारे पास कुछ ना कुछ क्या होता था, ओपनिंग कैपिटल होता था कि नहीं होता था? हमारे पास कुछ ना कुछ ओपनिंग कैपिटल होता था। इसी ओपनिंग कैपिटल को हम लोग क्या नाम देते थे बताएंगे? इसी ओपनिंग कैपिटल को हम लोग नाम देते थे बैलेंस बीडी का नाम देते थे। सही है कि गलत है? सही है। अब इसमें हम लोग क्या करते थे, अगर कोई भी एडिशनल कैपिटल होती थी, मान लीजिए दूसरे तीसरे महीने फिर से पैसा लगाया, तो जो फिर से पैसा लगाया उसी कैपिटल को हम लोग क्या कह देते थे? एडिशनल कैपिटल कह देते थे। क्या कह देते थे हम लोग? एडिशनल कैपिटल कह देते थे। क्या सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? और मान लीजिए अगर एंड ऑफ द ईयर या ड्यूरिंग द ईयर आपने कोई पैसा विड्रॉ किया है, आपने कोई पैसा क्या किया है, विड्रॉ किया है, तो उस पैसे को हम लोग क्या नाम देते थे? ड्राइंग शब्द का नाम देते थे कि नहीं देते थे? और ड्राइंग क्या करते थे? माइनस करते थे ना। ड्राइंग कैपिटल को क्या कर लिया जाता था? माइनस। ड्राइंग का मतलब क्या होता है? पैसा निकाल लिया गया बिजनेस से किसी पर्सनल पर्पस के लिए। देखो एक चीज़ जानो, आपने तीन चीज़ें लिखी हैं पैसा लगाने की, कैश, एसेट्स, काइंड। तो इन्हीं तीनों में से ही कोई ना कोई चीज़ निकाली भी जा सकती है। पैसा भी निकाल सकता हूं मैं, कोई एसेट्स भी लेके जा सकता हूं अपने घर, या घर का कोई स-, मतलब ऑफिस का कोई सामान है उसको भी अपने घर ले जा सकता हूं। तो इन्हीं तीनों में से अगर मैं कुछ भी निकाल ले, ले रहा हूं अपने बिजनेस से, तो वो मेरे लिए क्या कहलाएगा? ड्राइंग कहलाएगा। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए आपने एक स्टॉक परचेज किया, ठीक है, आपने क्या किया, एक स्टॉक परचेज किया, आपका इलेक्ट्रॉनिक का दुकान है, तो आपके लिए हीटर, फ्रिज, टीवी, ये सब क्या है, स्टॉक ही तो है। तो अगर आप हीटर अपने घर लेके चले गए, यानी स्टॉक लेके चले गए, तो ये भी तो एक तरीके का ड्राइंग है कि नहीं है? ड्राइंग है कि नहीं है? कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? तो आप तीन तरीके से पैसे को लगाते भी हो और तीन, उन्हीं तीन तरीके में से किसी एक तरीके से पैसे को क्या कर सकते हो, विड्रॉ भी कर सकते हो, ड्राइंग भी कर सकते हो। पॉइंट क्लियर हो रहा है? तो अगर कोई ड्राइंग रहेगा तो उस ड्राइंग को हम लोग क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। अच्छा मान लीजिए कभी-कभी क्या होता है कि आपको कैपिटल पर इंटरेस्ट देना रहता है। एक बिजनेस ओनर की कैपिटल पर इंटरेस्ट पे करता है, तो ये ओनर के लिए प्रॉफिट होता है कि लॉस होता है? बिजनेस के लिए लॉस है, लेकिन ओनर के लिए क्या है, प्रॉफिट है। बिजनेस के लिए क्या है, लॉस है, लेकिन ओनर के लिए क्या है, तो उसकी वजह से उसका कैपिटल बढ़ेगा कि घटेगा? तो यहां पे अगर कोई इंटरेस्ट होगा तो हम उसे क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। Interest on capital, interest on क्या बेटा, कैपिटल। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? अच्छा सर एक बात बताओ, जो हमने ड्राइंग निकाली है क्या उस पर भी इंटरेस्ट हो सकता है? हंड्रेड परसेंट हो सकता है, हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट हो सकता है। तो उस केस में ओनर की कैपिटल बढ़ेगी कि घटेगी? उस केस में ओनर की कैपिटल बढ़ेगी कि घटेगी? घटेगी सर। भाई ड्राइंग की वजह से घट रहा था, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की वजह से भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा, यानी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग।
बताओ बेटा, इतना बातें समझ में आई कि नहीं आई? सर और क्या-क्या इसमें आ सकता है? अब इसमें दो चीज़ें और आएंगी। एक, अगर बिजनेस में end of the year net profit हुआ है तो वो नेट प्रॉफिट हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। और अगर कोई लॉस हुआ है तो उसे क्या कर देंगे बेटा, हम लोग माइनस कर देंगे। इतना एडजस्टमेंट करने के बाद, ध्यान से सुनिए, इतना एडजस्टमेंट करने के बाद जो आपका फाइनल बैलेंस आएगा इसे ही हम क्या कहेंगे, क्लोजिंग कैपिटल कहेंगे। इसे भी हम, इसे भी हम लोग क्या कहेंगे बेटा, क्लोजिंग कैपिटल। और इसी क्लोजिंग कैपिटल को हम लोग बड़े प्यार से क्या कहते हैं, बैलेंस सीडी, यानी कैरिड डाउन। समझ में आ गया बाबू? तो अगर ये सवाल आया how to calculate closing capital of the business, तो ये एडजस्टमेंट आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। अच्छा सर एक बात बताओ, कभी-कभी एग्जामिनर ना थोड़ा उल्टी खोपड़ी का होता है, वो कहता है how to calculate opening capital. ले ओ, मतलब अभी तक हम क्या कर रहे थे कि ऊपर से नीचे आ रहे थे, अब कह रहा है नीचे से ऊपर जाओ, यानी how to calculate opening capital. तो ओपनिंग कैपिटल मतलब वो आपको क्लोजिंग दे के बैठेगा, तो ठीक है ना, हमें क्या टेंशन। जो चीज़ें प्लस प्लस होती थी वो चीज़ें क्या होने लगेंगी, माइनस होने लगेंगी, और जो माइनस होता था वो प्लस हो जाएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कंफ्यूज नहीं होना है ना, पक्का? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ आओ देखें, तो ये कैपिटल वाला कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया, ठीक है, कैपिटल का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। चलो अब ठीक है, अब एक छोटा सा मैं आपके लिए डायग्राम बना देता हूँ, उस डायग्राम को आप लोग अपनी कॉपी में अच्छे से बना लीजिए। नहीं, वो खाली डायग्राम बनाना है, Liability का आप लोग बना लीजिए बस, बाकी उसे आप लोगों ने यहाँ पे तो बनाया ही होगा, लेकिन कॉपी में याद रखने के लिए आप फिर से उसे बना लीजिए। अच्छा सुनो मेरी बात ध्यान से, जैसे अभी आप लोग ग्रेजुएशन वाले छात्र हैं, ठीक है, हो सकता है आपके कॉलेज के जो आपके प्रोफेसर हैं वो ये कहें कि liabilities differ from the capital, वो आपसे ये कह सकते हैं liability is a differ from your capital. तो उनको बड़े प्यार से समझाना कि sir liability is a not differ from the capital because it is also the obligation of the business, and obligation means liability.
Obligation means liability. If the obligation related to the owner, it is called capital liability. और it if obligation is related to the outsider, it's related to the outsider liability. बस इतना सा कॉन्सेप्ट उनको बता देना, ठीक है। हिंदी में बता देना, इंग्लिश में ना बता पाना तो काहे परेशान हो। हाँ नहीं, मुझे याद, मुझे देखो मैं आपको बताऊँ, मुझे दिल से, मैं दिल मेरा कह रहा है कि अगर आपके मास्टर ने ये कहा, प्रोफेसर ने कहा, तो कोई हाथ नहीं उठाएगा कि सर नहीं अलग अलग है। चलो ठीक है, हाँ मेरी, हाँ मेरी रिस्प इज्जत बचा लेना वहाँ पे। चलो आप देखो, तो यहाँ पे हम आउटसाइडर Liability बनाएंगे। देखो अगर आप एलेवेंथ में होते तो मैं भले कहता कि Liability और कैपिटल दोनों अलग अलग है, लेकिन अब आप ग्रेजुएशन वाले हैं तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि दोनों अलग अलग नहीं है बेटा, बल्कि एक ही है, ठीक है। नहीं देखो एलेवेंथ में इसलिए आपको नहीं बोला गया ना क्योंकि अभी आप नन्हे मुन्ने हो, ठीक है, अब आप लोग बड़े हो गए हो। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, long term liability, short term liability. Payment more than, जिन लोगों ने लिख लिया उसे छोड़ दें, जिन लोगों ने नहीं लिखा वो रहने दें, मतलब वो लिख लें। पेमेंट मोर देन, अच्छा एग्जाम्पल दो तीन और लिख लेते हैं। जैसे एक हो गया आपका बैंक लोन, एक हो गया आपका क्या, देखो करेक्ट, डिबेंचर, ऋण पत्र, पढ़ा है ना आप लोगों ने, तो ये भी आपका लॉन्ग टर्म ही होता था, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, ठीक है।
Payment less than 365 days और 12 मंथ। इसमें आपका सबसे पहले क्या आ जाएगा? क्रेडिटर। क्रेडिटर के बारे में मैंने आपको एक बार नहीं तीन चार बार बताया है। क्रेडिटर कौन होता है सर? जिससे हम क्रेडिट में सामान बाय करते हैं, जिसको हमें उधार में सामान जिससे हम खरीदते हैं और जिसको हमें बाद में पेमेंट करना रहे। आउटस्टैंडिंग Liability, या आप इसको आउट Liability के जगह आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लिख दीजिए। Advance income, bill payable, bank overdraft. चलो <clears throat> एक बात बताओ, कितने लोगों को आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस के बारे में पता है? देखो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का मतलब क्या होता है? Expense due but not paid. बेटा बाद में तो पे करोगे ना, expense due but not paid, ठीक है। जैसे सपोज करो कि आप एक होटल में गए और आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद आपने कहा सर पैसा नहीं है। वो पिक्चरों में होता है कि बर्तन धुलवाएंगे, कंटाप मारेंगे या भगा देंगे, ऐसा नहीं। ठीक है भैया दो दिन बाद दे देंगे, तो भी कहेगा ओके सर जाओ। दो दिन के बाद जब आप दोगे या दो दिन से पहले आपका ऑब्लिगेशन है कि नहीं है, मतलब आपको एक्सपेंस देना था लेकिन अभी तक आपने उसका पेमेंट नहीं किया है, तो वही आपका क्या कहलाएगा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस कहलाएगा। जैसे रेंट है, आपने दो महीने तीन महीने का रेंट नहीं दिया, एक्सपेंस देना था लेकिन अभी आपने नहीं दिया, आउटस्टैंडिंग हो गया कि नहीं हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अच्छा, एडवांस इनकम क्या होती है सर? एडवांस इनकम क्या होती है?
एग्जांपल दे रही है।
मतलब इन बेटा मैं उस दिन उर्द चाउर छूऊंगा, ठीक है। जिस दिन आप लोग मुझे एडवांस में दे दोगे ना फीस मेरी, मैं उस दिन समझ लो उर्द, उर्द चाउर छूऊंगा।
देखो इसका मतलब ब-, बताते हैं। Income receive, income receive but not due, मतलब आपको समय से पहले पैसा मिल जाए, ठीक है, आपको क्या हो, समय से पहले पैसा मिल जाए, तो वो आपका क्या हो जाता है। जैसे, अ, मान लीजिए आप कोई भी काम कराने जा रहे हो, तो आपने उसको अगर एडवांस में पैसा कुछ दे दिया बयाना टाइप का, तो वो उसके लिए क्या बन जाता है, Liability बन जाता है, यानी उसको अब वो काम करना ही करना पड़ेगा। समझ में आया? जैसे मान लीजिए आप लोग गए नथुनी बनवाने के लिए, ठीक है, तो नथुनी आई दस हज़ार की, अब ऐसा तो नहीं कि रातों रात तुरंत बन जाएगा। आपने उसने कहा कि भैया चार दिन बाद आएंगे, चार दिन बाद बन जाएगा, तो आपने कहा ठीक है लो तीन हज़ार रुपया, तो तीन हज़ार उसके लिए क्या बन गई बेटा, Liability बन गई कि नहीं बन गया? क्यों? Income receive but not due, ठीक है। बिल पेबल आप जान रहे हो, बिल पेबल का मतलब एक ऐसा बिल जिसकी वजह से आपको क्या करना रहे, पेमेंट करना रहे। ओवरड्राफ्ट क्या मतलब क्या होता है, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि बैंक में तीन तरीके के Account होते हैं। एक आपका करंट Account भी होता है, याद है ना, एक आपका सेविंग होता था, एक आपका फिक्स्ड डिपॉ-, फिक्स्ड डिपॉजिट होता था, और एक आपका क्या होता था, करंट होता था। तो करंट में एक सुविधा ये होती है बेटा कि जितना भी आप डिपॉजिट किए रहते हैं उससे ज़्यादा आप विड्रॉ कर सकते हैं, एक सुविधा रहती है। जैसे आप ऐसे समझो फ्लिपकार्ट में एक ऑप्शन आता है पे इन लेटर का, आता है कि नहीं आता पे इन लेटर? कितने लोग उसका इस्तेमाल करते हो? पे इन लेटर का मतलब क्या होता है कि आप शॉपिंग कर लो, पैसा आप अगले महीने की पाँच तारीख को दे देना। तो देखा जाए एक तरीके से ये क्या है, ओवरड्राफ्ट ही तो है। आप एक तारीख को खरीदो, अगले महीने की पाँच तारीख को दो, एक महीने का ओवरड्राफ्ट बन गया कि नहीं हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर? तो ये भी आपकी क्या है, Liability है कि नहीं है? तो ये Liability और कैपिटल का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब बारी है अगले और मेन कॉन्सेप्ट को समझने की, और जिसका नाम क्या है बेटा, एसेट्स। ठीक है, इसके बीच में मैं ऐसे बराबर लिख-, लगा दे रहा हूँ। बराबर क्यों लगा रहा हूँ अभी आपको कुछ देर बाद बताऊंगा। आप लोग दो लाइन छोड़कर हेडिंग लिखिएगा एसेट्स। देखो एसेट्स को हिंदी में क्या कहते हैं बेटा, संपत्ति कहते हैं। सर किसकी संपत्ति? अरे भाई बिजनेस की संपत्ति। संपत्ति किसकी संपत्ति? बिजनेस की संपत्ति। देखिए एक चीज जानिए, कोई भी अमाउंट, कोई भी आपका क्या अमाउंट जिसको आप यूज कर सकते हो, जिसको आप क्या कर सकते हो बेटा, यूज कर सकते हो, या जिसको आप कन्वर्टेड into cash, converted into cash कर सकते हो। कोई भी चीज़, दो, दो में से कोई भी एक अगर कंडीशन फुलफिल हो रहा है तो वो आपकी एसेट्स होगी। तो आपकी क्या होगी? एसेट्स होगी। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखना है कि वो आपकी ही होनी चाहिए, मतलब मालिक आप ही होने चाहिए उस चीज़ के, किसी कोई दूसरा उस चीज़ का मालिक ना हो। ठीक है, कोई दूसरा उस चीज़ का क्या ना हो बेटा, मालिक ना हो। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? यानी कंडीशन एक कि आप उस बिजनेस ही उसका मालिक हो। कंडीशन नंबर दो कि या तो आप उसे यूज़ करेंगे या तो आप उसे कैश में क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ आपको। बेटा जी, ये आपके पास मान लीजिए बिल्डिंग है, आप ही उस बिल्डिंग के मालिक हैं, ठीक है। तो ज़रा सोच के बताओ, क्या आप उस बिल्डिंग को यूज़ करेंगे या कैश में कन्वर्ट करेंगे? बिल्डिंग को यूज़ करेंगे या कैश में कन्वर्ट करेंगे? देखो दो चीज़ें, अगर आप, अगर आप बिल्डर हैं तो आप उसे कैश में कन्वर्ट करो, बेचो उसे, आप उसे क्या करोगे, बेचोगे। लेकिन अगर आप बिल्डर नहीं हैं तो फिर आप उस बिल्डिंग का इस्तेमाल करेंगे ऑफिस के लिए, फैक्ट्री के लिए, गोडाउन के लिए, है ना, रेंट के लिए। आप उसका क्या करेंगे, यूज़ करेंगे, कैश में बाद में उसे कन्वर्ट ही करेंगे। एक तरीके से आप ऐसे समझो, आपके पास कार है, आपके पास क्या है, कार है। तो अगर आप टैक्सी ड्राइवर हैं तो फिर चला चला के पैसा कमाएँगे, और अगर नहीं है, ठीक है, आप फिर क्या करोगे, उसे यूज़ करोगे ना। अब क्या करोगे, यूज़ करोगे। तो ये जो यूज़ और कैश इनटू कन्वर्ट की बात की जाती है ना, ये डिपेंड करता है बिजनेस ओनर के नेचर पे। बिजनेस के नेचर पे ये डिपेंड होता है। एक चीज़ जान लीजिए, बिजनेस के नेचर पे डिपेंड होता है, ठीक है। जैसे मेरे हाथ में ये रिमोट है, ठीक है, तो इससे क्या चलती है, टीवी चलती है। तो अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक शॉप का मालिक होता तो मैं टीवी यूज़ करता या उसको बेचकर पैसा कमाता? बेचकर पैसा कमाता ना, यानी कन्वर्टेड इनटू द क्या, कैश। लेकिन मैं एक टीचर हूँ, तो मैंने क्या किया कि टीवी लाया, टीवी लगाया और बच्चों को उससे पढ़ा रहा हूँ। तो यूज़ कर रहा हूँ या कैश में कन्वर्ट कर रहा हूँ? यूज़ कर रहा हूँ सर। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो आप एसेट्स के बारे में आप ऐसे समझो कि sir that amount, that amount which are a use और which are converted into the cash. ठीक है बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, एक लाइन लिखेंगे, which amount which amount that is converted, converted into cash or, or use in business purpose, use in business purpose. अब ध्यान से देखिए, ये जो बेटा ध्यान से सुनिए, ये जो यूज वाला कॉन्सेप्ट है या जो कन्वर्ट वाला कॉन्सेप्ट है, ये डिपेंड करता है आपके पीरियड पर। ये डिपेंड करता है आपके किस पे बेटा, पीरियड पर। पीरियड मतलब समय पर, पीरियड यानी क्या आपका समय पर। अगर ये कन्वर्जन, कन्वर्जन मोर देन 365 हो, मोर देन 365 डेज हो, या फिर आपका क्या हो बेटा 12 मंथ हो, मोर देन 365 डेज हो या आपका क्या हो 12 मंथ हो, तो उसी एसेट्स को हम क्या कहेंगे बेटा, फिक्स एसेट्स कहेंगे। उसी एसेट्स को हम लोग क्या कहेंगे, फिक्स एसेट्स कहेंगे। और सर अगर मान लो कम हो तो लेस देन 365 डेज और 12 मंथ, तो सर क्या कहेंगे उसे, तो बेटा उसे हम नाम देंगे करंट एसेट्स का नाम देंगे। तो उसे हम लोग किसका नाम देंगे बाबू, करंट एसेट्स का नाम देंगे। पॉइंट क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है? अब समझो यहाँ पे ध्यान से एक चीज़ और, ये जो फिक्स एसेट्स होती है इसको फिर से हम लोग दो भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? दो भागों में बांटते हैं। एक ऐसी फिक्स एसेट्स जिसको आप देख पा रहे हो और जिसको आप क्या कर पा रहे हो, छू पा रहे हो। एक ऐसी फिक्स एसेट्स, अच्छा फिक्स एसेट्स का क्या, अ, बेसिक प्रिंसिपल था कि सर यूज और converted into the cash more than 365 days, ये कॉन्सेप्ट है ना। तो अगर आप उसे यूज कर पा रहे हो या फिर आप उसे क्या कर पा रहे हो, छू पा रहे हो, अ, सॉरी देख पा रहे हो या फिर क्या कर पा रहे हो, आप उसे छू पा रहे हो, तो उसी को हम लोग नाम देते हैं बेटा टेंजिबल फिक्स एसेट्स। बेटा ये टी है, आई नहीं है, ठीक ना, हाँ, टेंजिबल फिक्स एसेट्स। और सर एक बात बताओ, जिसे हम ना तो देख पाएँ और जिसे हम ना तो क्या कर पाएँ, छू पाएँ, तो उसे क्या कहेंगे हम, इनटेंजिबल फिक्स एसेट्स।
ठीक है, इनटैंजिबल फिक्स एसेट्स। अब मेरी बात सुनो, जैसे अगर मैं आपसे पूछूँ कि बेटा ज़रा बताओ बिल्डिंग क्या है आपके लिए, तो आंसर क्या होना चाहिए आपका? मैं ऑप्शन दे देता हूँ। ऑप्शन है फिक्स एसेट्स, ऑप्शन है एसेट्स, ऑप्शन है टेंजिबल फिक्स एसेट्स या करंट एसेट्स। आंसर होना चाहिए टेंजिबल फिक्स एसेट्स। अगर खाली फिक्स एसेट्स कहेंगे आप, ध्यान से सुनिए, अगर आप सिर्फ फिक्स एसेट्स कहेंगे तो आपका आंसर 99% सही तो है लेकिन 1% गलत होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि 100% आपका आंसर सही हो तो इसके लिए आपको पूरा प्रॉपर बोलना पड़ेगा। क्लियर हो गया बेटा? चलो एग्जाम्पल देख लेते हैं कुछ। पहला वही आपका पुराना building, plant and machinery, furniture, land और आप सबका प्यारा ईटीसी इत्यादि। इनटेंजिबल का देख लेते हैं बेटा। सबसे पहले वही आपका पुराना भाई बंधु गुडविल, उसके बाद, उसके बाद सॉफ्टवेयर, कॉपीराइट और फिर आपका अपना प्यारा ईटीसी। है? देखो एक बच्ची, अ, भाई इनके बारे में थोड़ा बता दें, प्रियांशु ये बड़े प्यार से कह रही है sir patient, patents, it is a patent not a patient. ठीक है, करंट एसेट्स का क्या एग्जाम्पल होगा बेटा? आप सबकी आँखों का तारा, कैश हो गया, बैंक हो गया, और वही और लास्ट में ईटीसी।
after the class. ठीक है बेटा, क्लियर हो गया। अब देखो, अब जो बेसिक फंडामेंटल है अकाउंटिंग इक्वेशन का वो क्या कहता है। अब जो बेसिक फंडामेंटल है अकाउंटिंग इक्वेशन का वो क्या कहता है कि सर जो बिजनेस की एसेट्स है, ध्यान से सुनो बेटा, जो बिजनेस की एसेट्स है वो बराबर होगी बिजनेस की कैपिटल और बिजनेस के Liability पे, बिजनेस की कैपिटल और बिजनेस के Liability पर। ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया इतना। ये हो गया हमारा बेसिक फंडामेंटल इक्वेशन। अगर आपसे एक नंबर का सवाल पूछा जाए कि what is the basic fundamental equation of a business, तो आप यही बोलना। ठीक है, assets is equal to capital plus liability. लेकिन अब कुछ अन्य इसी से बनते हैं, जैसे किसी ने पूछा कि what is the formula of capital, what is the formula of capital, तो आप सीधा बोलना कि सर एसेट्स माइनस Liability. फिर किसी का दिमाग खराब हुआ, उसने कहा कि what is the formula of Liability, तो एसेट्स माइनस कैपिटल। तो आप भी कहना कि सर देखो हम पढ़ कर आए हैं, है ना, हम पढ़ कर आए हैं, पागल किसी और को बनाना। चलो अब सवाल करते हैं कुछ और कुछ बेसिक चीज़ों को समझते हैं, लेकिन उससे पहले एक फंडामेंटल पॉइंट आप लोग याद रख लीजिए। क्या सर? कि बेटा अगर एसेट्स बढ़ रही है, ध्यान से सुनना, हाँ सुनो ध्यान से, अगर एसेट्स बढ़ रही है तो आप यकीन मानना आपकी कैपिटल या फिर आपकी Liability में से कुछ ना कुछ तो ज़रूर बढ़ेगा। ठीक है, अगर आपकी एसेट्स बढ़ रही है तो आपकी कैपिटल या Liability में से कुछ ना कुछ ज़रूर बढ़ेगा। या आप ये भी कह सकते हो कि सर कैपिटल और Liability अगर बढ़ रही है तो एसेट्स भी बढ़ेगी, कैपिटल और Liability बढ़ रही है तो एसेट्स भी आपकी क्या होगी, बढ़ेगी। इसके लिए एक छोटा सा इक्वेशन देखते हैं। जैसे मैंने कहा बेटा business started for cash of rupees 2 lakh.
Business started for cash of rupees 2 lakh. अच्छा, बिजनेस स्टार्ट कौन करेगा? ओनर ना। तो ओनर के द्वारा अगर कुछ भी लाया गया तो बेटा जी क्या वो मेरा कैपिटल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो यानी कैपिटल मेरा 2 लाख से बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया? बढ़ गया। और ये जो कैपिटल लगाया गया है बिजनेस में, इसकी वजह से ज़रा बताओ बिजनेस का कैश बैलेंस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो बिजनेस का कैश बैलेंस बढ़ा यानी कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स ही तो है। कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स ही तो है। बताओ सही है कि नहीं है? पॉइंट वन क्लियर हो गया। एक दूसरा पॉइंट देखते हैं। Loan taken from bank, loan taken from bank of rupees 50,000। एक बात बताओ, बैंक से आपने लोन लिया है, सही है, तो यानी आप उसको बाद में पे करोगे कि नहीं पे करोगे? तो बैंक से आपने लोन लिया तो इसका मतलब वो आपकी Liability की कैपिटल, तो यानी यहाँ पर सर मेरी Liability बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है? और इस Liability का नाम क्या है? आउटसाइडर Liability या इनसाइडर Liability? आउटसाइडर Liability ना। और उस आउटसाइडर Liability का नाम क्या है? बैंक लोन ना। कितने रुपए से बढ़ रहा है? तो 50,000 से क्या मेरा बैंक बैलेंस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? भाई बैंक ने मेरे बैंक अकाउंट में ही तो पैसा भेजा होगा, तो मेरा बैंक बैलेंस 50,000 से बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? देखो मैंने क्या कहा, अगर या तो कैपिटल बढ़े तो भी आपकी क्या होगी, एसेट्स बढ़ेगी, और अगर आपकी Liability बढ़े तो भी आपकी क्या होगी बेटा, एसेट्स बढ़ेगी। और समझ में आया कि नहीं आया? पक्का ना? आओ अब दूसरा फंडामेंटल देखते हैं। ये हो गया आपका फंडामेंटल 1। नोट हो गया सबका? जल्दी नोट डाउन करेंगे।
चलो आगे देखते हैं। अब मैंने आपसे कहा कि बेटा अगर आपकी Liability, सॉरी, अगर आपकी एसेट्स घट रही है, अगर आपकी एसेट्स क्या हो रही है, घट रही है, तो आपकी कैपिटल या आपकी Liability में से भी कुछ ना कुछ तो ज़रूर घटेगा। या आप ये भी कह सकते हो कि सर अगर कैपिटल घट रहा है तो एसेट्स भी घटेगा। या आप ये भी कह सकते हो कि सर Liability घट रही है तो एसेट्स भी क्या होगी बेटा, घटेगी। कहने का मतलब है चाहे कान ऐसे पकड़ो चाहे कान ऐसे पकड़ो, पकड़ोगे तो कनो है, है ना। चलो आओ देखते हैं। Cash withdraw, cash withdraw by owner, cash withdraw by owner of rupees five thousand. बताओ, cash withdraw by the owner यानी बिजनेस का बेटा कैश बैलेंस पाँच हजार से घटेगा कि नहीं घटेगा? बिजनेस का कैश बैलेंस पाँच हजार से घटेगा कि नहीं घटेगा? अच्छा, what about the capital, what about the capital या Liability? क्या Liability पे प्रभाव पड़ेगा या कैपिटल पे प्रभाव पड़ेगा? कितने लोग कह रहे हैं सर Liability पे पड़ेगा, कैपिटल पे पड़ेगा ना। तो कैपिटल पे पड़ेगा तो कैपिटल क्या होगा, पाँच हज़ार से घट गया कि नहीं घट गया? सही है ना, पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो एक और देखते हैं फिर। Loan amount paid of rupees twenty thousand, loan amount paid of rupees twenty thousand, बताओ ज़रा क्या होगा? क्या जो मेरी Liability है देखो पचास हज़ार से बढ़ी थी, मेरी घट जाएगी कि नहीं घट जाएगी? यानी ये जो मैंने अपना बैंक लोन नाम की Liability थी मेरी, वो बीस हज़ार से घटी कि नहीं घटी? अच्छा, व्हाट अबाउट माई कैश और बैंक बैलेंस? कैश और बैंक पे प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? अरे भैया पैसवा तो उसी में से जा रहा है, बिजनेस के कैश या बैंक बैलेंस में से ही तो जाएगा। तो यानी यहाँ से मेरा जो बैंक बैलेंस था वो भी बीस हज़ार से क्या हो जाएगा, भाई ये देखो, ये वाला ऊपर वाला देखो, जब आप लोन लिए थे तो आपका बैंक बैलेंस पचास हज़ार से बढ़ रहा था, आपकी Liability भी पचास हज़ार से बढ़ रही थी। अब आपने अपना लोन पे कर दिया तो आपकी बैंक बैलेंस भी तो घटेगा ना, आपका लोन भी घटा और आपका क्या हुआ, बैंक बैलेंस घटा कि नहीं घटा? कॉन्सेप्ट क्लियर? यानी ये दूसरा वाला भी हमारा क्या हो गया, पॉइंट क्लियर हो गया। पक्का ना, दिक्कत तो नहीं? चलो। अब तीसरे बेसिक चीज़ों को देखते हैं। नोट हो गया सबका? देखो अकाउंटिंग इक्वेशन में आपको सिर्फ और सिर्फ अपने ब्रेन को ओपन करना है, खाली बस सोचो, खुला सोचो, आंसर आएगा। आप दोनों इफेक्ट को समझो, आप एसेट्स के भी साइड को सोचो, आप कैपिटल और Liability के साइड को भी सोचो, क्योंकि आप डबल कॉन्सेप्ट पे काम कर रहे हो। आपको याद हो तो मैंने आज जब बताया था, जब आपको अकाउंटिंग प्रिंसिपल में डबल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, तो मैंने कहा था कि आपको दोनों साइड लेकर चलना पड़ेगा, डेबिट भी लेकर चलना पड़ेगा और क्रेडिट। और मैंने ये भी कहा था कि debit is equal to credit हर सिचुएशन में। हर सिचुएशन का मतलब ये जो तीन सिचुएशन मैंने ऊपर लिखी हैं, ये तीन सिचुएशन लिखी है कि नहीं लिखी है? लिखी थी ना? तो ये कहाँ गई वो तीन सिचुएशन भाई? नहीं, ये दो सिचुएशन अभी बता दी मैंने, एक सिचुएशन ये बता दी, एक ये बता दी, एक ये बता दी, अब तीसरी बताने जा रहा हूँ। अब तीसरी देखो, तीसरी सिचुएशन क्या कहती है सर, एक ही समय में अगर एसेट्स बढ़े और एक ही समय में एसेट्स घटे, एक ही समय में एसेट्स बढ़े या फिर एक ही समय में एसेट्स क्या हो बेटा घटे, तो आपके कैपिटल या फिर आपके Liability पर बेटा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, नो इफेक्ट। आप कहोगे कि सर ऐसे कैसे, ऐसे कैसे बता रहे हैं, सब्र करो। देखो बेटा, मैंने यहां पे लिखा furniture purchase for cash of rupees twenty thousand, furniture purchase for cash of rupees twenty thousand. देखो एक बात बताओ, आपके बिजनेस में क्या आ रहा है? आपके बिजनेस में क्या आ रही है? आपके बिजनेस से जा क्या रही है? और कैश क्या है?
क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ेगा? क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ा? यानी सर एक तरफ से हमारा फर्नीचर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है बीस हज़ार से, और सर एक तरफ से हमारा कैश बैलेंस भी क्या हो रहा है, घट रहा है। तो ज़रा बताओ क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ा? आंसर है नो सर। कैपिटल और Liability अभी भी वही है जैसे पहले था। सर मान लो अगर फर्नीचर उधार में खरीदा होता तो? अरे तो अगर फर्नीचर उधार में खरीदा तो ठीक है ना, फर्नीचर आया Liability बढ़ी, फर्नीचर आया Liability क्या हो गई, बढ़ गई। लेकिन फर्नीचर आया पैसा गया, यानी एसेट्स आई और एसेट्स गई, तो क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ेगा? आंसर है नहीं। तो बताओ मैंने तीसरा वाला भी बराबर कर दिया कि नहीं कर दिया? तो मैंने नहीं किया, कि बराबर पहले से था, बस मैंने आपको बताया है और आपको और समझना है इन चीज़ों को। इन चीज़ों को क्या करना है बेटा, और समझना है। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Debtor of rupees twenty thousand receive in cash, receive in cash. बीस हज़ार का डेटर था। डेटर आपके लिए क्या होता है बेटा, एसेट्स होता है ना। पूरा का पूरा पैसा उसने दे दिया मेरे को, तो इसका मतलब मेरा कैश बैलेंस बीस हज़ार से बढ़ा कि नहीं बढ़ा? और मेरा डेटर बैलेंस पे क्या होगा? अरे यार उसने मुझे पूरा का पूरा बीस दे दिया, तो क्या मैं फिर से उससे लूँगा कुछ क्या? इसका मतलब उसका बैलेंस बीस हज़ार से घट गया कि नहीं घट गया? अरे जिससे लेना था क्या मैं उसका नाम काटूंगा कि नहीं काटूंगा? जब आप लोग उधार उधार लेते हो कभी किसी से और जब उसका भुगतान करते हो तो वो व्यक्ति क्या करता है, आपके नाम को काट देता है ना कि भैया अब नहीं लेना है कुछ, यानी कैश बढ़ा, डेटर क्या हो गया, घटा। कैश क्या होता है आपके लिए, एसेट्स। डेटर क्या होता है? क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ा? कोई प्रभाव पड़ा? आंसर है नो सर। समझ में आ गया बेटा? बस एक चीज़ और देख लीजिए, एक चीज़ और देखेंगे बेटा, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस, इसका जो इफेक्ट है वो डायरेक्टली आपके कैपिटल पर पड़ेगा।
प्रॉफिट और लॉस, इसका जो इफेक्ट है वो डायरेक्टली आपके किस पे पड़ेगा, कैपिटल पे पड़ेगा। अब आप कहोगे सर अच्छा एक बात बताओ, ये प्रॉफिट और लॉस किससे रिलेटेड होता है? आपकी एसेट से ही तो रिलेटेड होगा, आपकी एसेट से रिलेटेड होगा। जैसे सपोज करो अभी मैंने डेटर वाला एग्जांपल दिया, अब मान लीजिए डेटर दिवालिया हो जाए, हो सकता है, आपने भी पढ़ा होगा, दिवालिया हो जाए, विजय माल्या हो जाए, दिवालिया का मतलब विजय माल्या, तो रिमिक बन गया, दिवालिया दिवालिया विजय माल्या। चलो तो अब बीस हज़ार मिलना था लेकिन सिर्फ हमें दो हज़ार मिला और वो दिवालिया हो गया, यानी अब वो मेरे को पैसा नहीं देगा, यानी मुझे अट्ठारह हज़ार का लॉस हुआ कि नहीं हुआ। और आपको भी पता होगा कि जो लॉस का बैलेंस होता है वो कहाँ पे जाके जुड़ जाता है बेटा, कहाँ पे देखो, कहाँ पे जाके घट जाता है, दिख रहा है कहीं पे? लॉस का बैलेंस क्या होता है, कैपिटल में से घटता है ना, और प्रॉफिट का बैलेंस क्या होता है। बस यही चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर कोई प्रॉफिट हो रहा है तो वो जाके कैपिटल में जुड़ेगा, और अगर कोई लॉस हो रहा है तो वो कैपिटल में जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। जितना प्रॉफिट हुआ है या जितना लॉस हुआ है वो आपका कैपिटल में जाके क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा ही करेगा। जैसे क्या है, जैसे बेटा एक फर्नीचर है, loss by fire, loss by fire of rupees five thousand, of rupees five thousand. तो बेटा ज़रा बताओ, पाँच हज़ार से मेरा फर्नीचर बढ़ा कि घटा? और कैपिटल में लॉस में क्या करेंगे, वो पाँच हज़ार घटा देंगे कि नहीं घटा देंगे? अच्छा एक और एग्जाम्पल देखो, दस हज़ार की ज़मीन थी, दस हज़ार की क्या थी बेटा, ज़मीन थी, मैंने इसको बारह हज़ार में बेच दिया। दस हज़ार की ज़मीन थी, मैंने इसको बारह में क्या कर दिया। तो ज़रा इफेक्ट को समझो ध्यान से, अरे पहले इफेक्ट को समझो। आपका कैश बैलेंस कितना बढ़ेगा, आपका कैश बैलेंस कितना बढ़ेगा बारह हज़ार से, क्योंकि पैसा तो बारह हज़ार मिलेगा ना, है ना। और आपका ज़मीन वाला बैलेंस कितने से घटेगा, ज़मीन वाला बैलेंस कितने से घटेगा? अरे दो नहीं महाराज, दस हज़ार से। ज़मीन तो दस हज़ार की गई ना, और कैपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा? प्रॉफिट कितना हुआ है? दो हज़ार। और एक चीज़ मैं और भी बता दूं कि जितना इफेक्ट यहाँ पे आया है उतना ही इफेक्ट यहाँ पे भी दिखेगा। अगर आप देखोगे बारह हज़ार माइनस दस हज़ार तो बैलेंस आखिरी में कितना आ रहा है? दो हज़ार। और यहाँ भी बैलेंस कितना आखिरी में आ रहा है? दो हज़ार। समझ में आया कॉन्सेप्ट कि नहीं आया? एक एग्जाम्पल और दें ऐसे, समझ में आ गया? चलिए अच्छा एक चीज़ और सुनिए, कल की क्लास में हम अकाउंटिंग इक्वेशन से रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करवाएंगे। आज मैंने अकाउंटिंग इक्वेशन से रिलेटेड जितने भी आपके कॉन्सेप्ट हैं वो सारे के सारे क्लियर कर दिए हैं। तो कल आप लोग रेडी रहिए अकाउंटिंग इक्वेशन के कई सारे प्यारे प्यारे छोटे छोटे लंबे लंबे मोटे मोटे चौड़े चौड़े क्वेश्चन के लिए। ठीक है, क्वेश्चन की क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, बस एक मिनट बस। ये देखिए प्यारे प्यारे क्वेश्चन है। ठीक है, हाँ देखो इतने प्यारे प्यारे क्वेश्चन। अच्छा इनको आप लोग, अ, नोट डाउन कर लीजिए नो, नोट्स बनाने के लिए। देखो इसमें एग्जाम्पल भी है, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे मैंने क्लासीफाई किया है, अगर आप एसेट्स पढ़ेंगे तो लिखा है assets are the properties, position और economical resources of the business which is a help in the business operation and the earning the revenue. They measure in the terms of the money. However assets of the firm may be the tangible, intangible. ये सारी चीज़ें आपको बताई हैं। ठीक है, जो चीज़ें मैंने आपको बताई है वही चीज़ें यहाँ पे लिखाई है। आप इसको अपनी कॉपी में अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, फेयर कॉपी में, क्योंकि नंबर बेटा यहीं से मिलेगा। वो डायग्राम बना के आओगे ना, वहाँ पे नंबर नहीं देंगे वो लोग। ठीक है, वो आपके समझने के लिए है। समझ में आ गया बाबू? चलो ये ऊपर वाला देखिए अकाउंटिंग इक्वेशन वाला भी लिख लीजिएगा। Accounting equation is also called the balance sheet equation. ध्यान से सुनिए क्या लिखा है, accounting equation is also called the balance sheet equation. We all know that record all the business transaction using the double aspect concept. It's this mean that each debit has equal to the credit. ठीक है, चलिए फिर आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अब मिलेंगे कल। आप सभी अपना ख्याल रखिए। कोई भी, अ, पॉइंट अगर आपको ना समझ में आए तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोलेनाथ।